हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Masti and food में। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू वड़ी। तो यहाँ पे मैंने लगभग एक आठ से दस पत्ते अरबी के लिए हैं, इसे पात्रा भी बोलते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे सबसे पहले पानी से अच्छे से धो लिया है और फिर हम इसके पत्तों को सुखा लेंगे। एक साफ़ सूखे कपड़े से इसे अच्छे से पोंछ लेंगे। हम यहाँ पे एक एक पत्ते को अच्छे से सूखे कपड़े से पोंछ लेंगे ताकि पत्ते पूरे ड्राई हो जाएं। पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। अब हम इसमें से एक पत्ता लेंगे और इसके पीछे ये देखिए कुछ इस तरह की नसें होती हैं इसमें। इसे हम चाकू की मदद से आहिस्ता से निकाल लेंगे। इसे निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि अगर इसे हम नहीं निकालेंगे तो हमें रोल करने में परेशानी होगी और इसके वजह से गले में खराश भी हो सकती है, इसीलिए इसे निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी तरीके से हम सारे पत्तों की नसों को निकाल के और हम पत्ते निका-, रेडी करके साइड में रख लेंगे। अब हम दूसरे साइड में एक बोल लेंगे, एक कटोरा लेंगे और इसके अंदर हम लगभग दो से तीन कप बेसन डालेंगे, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, दो से तीन छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर डालेंगे, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर और एक छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। नमक डालेंगे हम इसमें स्वाद के हिसाब से, आधा छोटा चम्मच हींग डालेंगे और यहाँ पे लगभग दो से तीन चम्मच हम तिल के डालेंगे और आधा छोटा चम्मच अजवाइन डालेंगे। अब हम इसमें गुड़ और इमली का पानी ऐड करेंगे और इसका एक घोल बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लगभग एक नींबू के साइज़ का इमली ले लिया था, उसे मैंने पानी में, गर्म पानी में भिगा दिया था और उसी में मैंने लगभग एक चम्मच भर गुड़ डाल दिया था और उसे मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया था। यहाँ पे हमारा घोल अच्छे से रेडी हो चुका है। अब हम यहाँ पे एक पत्ता लेंगे, सबसे बड़ा पत्ता हम सबसे पहले लेंगे और इसे हम उल्टा करके रख देंगे और इसके उल्टे साइड में हम जो बेसन का हमने घोल बनाया है इसे अच्छी तरीके से लगा देंगे, पूरा स्प्रेड कर देंगे अच्छी तरीके से। अब हम दूसरा पत्ता लेंगे, इससे थोड़ा छोटा पत्ता लेंगे और इसे हम, आप देख सकते हैं इस तरीके से उल्टे साइड से हम इसे लगाएंगे और इसमें भी हम अच्छे से बेसन का घोल स्प्रेड कर देंगे। अब हम एक और पत्ता लेंगे और उसे हम उल्टे साइड से रखेंगे।
और इसके ऊपर भी हम बेसन का घोल अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। यहाँ पे हमको सबसे पहले बड़ा पत्ता लेना है, उसके बाद में उससे थोड़ा छोटा, फिर उससे थोड़ा छोटा और फिर उससे थोड़ा छोटा। तो यहाँ पे लगभग मैं चार से पाँच पत्तों का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो दो या तीन पत्तों का भी रोल बना सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए मैं पत्तों के ऊपर एक एक करके दूसरा पत्ता लगा रही हूँ और उसके ऊपर मैं बेसन का घोल अच्छी तरीके से लगा रही हूँ। बारिश के मौसम में अक्सर ये बहुत ज़्यादा बनाई जाती है और बारिश के मौसम में ये पत्ते बहुत ही ज़्यादा होते हैं और बहुत ही आसानी से मिल भी जाते हैं। तो यहाँ पे आपको एक और चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको पत्तों का जो सिलेक्शन है, आपको किस तरीके से करना है। जिन पत्तों के नीचे जिनका स्टेम डार्क कलर का है, उसी तरीके का पत्ता आपको यूज़ करना है। आपको जिनके स्टेम ग्रीन होते हैं, उस, उसका पत्ता नहीं लेना है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा गले में काटता है। तो ये देखिए, हमने हमारा पत्तों को लेप लगा लिया है बेसन का। अभी हम इसे चारों तरफ से थोड़ा-थोड़ा करके फोल्ड कर लेंगे। पत्तों को हम अंदर अंदर की तरफ इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर भी हम बेसन का घोल लगा देंगे। यहाँ पे एक टिप है कि अगर आपको आलू बड़ी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी चाहिए तो घोल बनाते समय उसमें एक से दो छोटा चम्मच चावल का आटा ज़रूर डालिए। यहाँ पे सारे पत्तों को हमने बेसन का घोल लगा लिया है और इसे हम चारों तरफ से हमने इसे फोल्ड भी कर लिया है। अब हम इसे एक तरफ से हल्के हाथों से दबा दबा के रोल करेंगे। ये देखिए, हमने इसे अच्छे से रोल कर लिया है और अब हम फाइनली इसका जो एंड है यहाँ पे भी हम बेसन का घोल थोड़ा सा लगा देंगे और इसे अच्छे से चिपका देंगे। इस तरीके से हम बेसन का घोल इसे ऊपर से भी लगा देंगे ताकि ये खुले ना। और ये हमने रेडी कर लिया है इसे। अब हम इसी तरीके से बाकी रोल भी बना के तैयार कर लेंगे। और अब हम दूसरी तरफ गैस के ऊपर एक पतीला गरम करने के लिए रखेंगे और उसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसमें हम एक नींबू का टुकड़ा डाल देंगे ताकि हमारे बर्तन जो है अंदर से काले ना हो। यहाँ पे इसके ऊपर मैंने एक जालीदार बर्तन रख दिया है जिसे मैंने तेल से ग्रीस कर लिया है। इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा के स्प्रेड कर लिया है। और अब हम अपने रोल को इसके अंदर डालेंगे और इसे हम ढक के लगभग एक 20 से 25 मिनट इसे उबाल लेंगे। तो यहाँ पे करीब 20 से 25 मिनट हो गया है और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा आलू वड़ी का रोल बनके तैयार हो चुका है। ये देखिए बहुत अच्छे से स्टीम हो गया है ये। अब मैं इसे कट करूँगी, तो आप इसे स्लाइसेस में कट कर लीजिए।
मैं इसे पतले पतले स्लाइसेस में कट कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे जितना मोटा आपको काटना है उतना मोटा आप काट सकते हैं। शाम के स्नैक्स के लिए चाय के साथ में आप इसे मज़े से फ्राई करके खा सकते हैं और इसे आप एक बार बना के फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। आपको जब भी खाना है इसमें से थोड़ा थोड़ा आप निकाल के और फ्राई करके खा सकते हैं। और ये देखिए हमने इसके स्लाइसेस कट कर लिए हैं ऐसे गोल गोल। इसी तरीके से मैं मैं सारे स्लाइसेस कट कर लूँगी। और अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे दूसरी तरफ मैंने गैस के ऊपर एक नॉन स्टिक पैन गरम करने के लिए रख दिया है और इसमें हम डालेंगे तेल और इसे मैं शैलो फ्राई करूँगी। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम आलू वड़ी के स्लाइसेस को एक एक करके इसमें रख देंगे और इसे हम दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे एक तरफ से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे पलट के दूसरे साइड से भी अच्छे से क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए हमारी आलू वड़ी बनके तैयार हो चुकी है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा यमी बनती है। ये हमारी आलू वड़ी बनके तैयार हो चुकी है, अच्छे से फ्राई हो गई है और ये देखिए बहुत ही ज़्यादा क्रिस्प फ्राई हुई है। अब हम इसे एक एक करके पैन से बाहर निकाल लेंगे। और ये देखिए हमारी क्रिस्पी सी आलू वड़ी बनके तैयार हो चुकी है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी लगती है खाने में। आप भी ज़रूर इसे एक बार बनाइए। और अगर आपको मेरे चैनल की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए।